कि आपने कैंट्ची को किस तरह रहा करना है इसकी प्रैक्टिस के अुसकती है हमेशा शेट को आपने यू करके काटना होता है कभी भी आप शेट को ऐसे इला हिला के नहीं काट सकते आपकी खराब हो सकती हमेशा कपड़ एक ही जगा आपको सिफ अपने हाथ से कैंची का इस्तमाल अच्छे से अच्छा करना चाहिए और वह प्रैक्टिस आपकी तब ही मुम्किन है जब आपने उसको पेपर पर किया होगा अभी जैसे कि मैं एक ही जगा खड़ी हूं मैं कपड़े को भी नहीं हिला रही हूं अच्छा ये साथ साथ आप देख लें कि मेरी हाथ की मुम्मेंट में जैसे जैसे जिस जिस कट पर मैं जा रही हूं कटिंग होती जा रही है मेरे हाथ को आप देखें और कैंची पकड़ने का तरीका चेक करें